फिनाईल की गोली बनाने का व्यापार कैसे शुरू करें? How to start Naftaline Balls manufacturing business in Hindi Naftaline Balls सफेद रंग की गोलियां होती है, जिसका उप्योग घरों में गर्म कपडों में और बाथरूम टॉलेट आधी में किया जाता है हमारे घरों में रोजाना उप्योग में आने वाली इन सफेद गोलियों को हम लोग फिनाईल की गोलियां भी कहते हैं परन्तु सच तो यह है कि यह थोस फिनाईल की गोली न होकर Naftaline Powder से बनने वाली एक विशेश गोली है जो जीवानूओं को मारने और गंद को दूर करने का काम करती है यह एक कम लागत में शुरू होने वाला बेहधी किफायती व्यापार है जिसका मार्केट पोटेंशल भी अच्छा है इस व्यापार से संबंधित संपूर्ण जानकारी हम आपको अपने इस आर्टिकल के द्वारा देने जा रहे हैं जो आपको व्यापार शुरू करने के पहले के थियोरी अनुभव के लिए उप्योगी साबित हो सकता है एक, फिनायल की गोली बनाने का व्यापार के लिए आवश्यक दस्तावेज किसी भी व्यापार को चालू करने से पहले यह बहुत आवश्यक है कि आप उससे संबंधित कानूनी कारिवाही पूरी कर ले और इस व्यापार में नेफ्थलीन और विभिन टॉक्सिक पदार्थों की मौजूर्गी के कारण इसे शुरू करने से पहले आपको इससे संबंधित रजिस्ट्रेशन करवाना अन वार्य हो जाता है इस व्यापार के पंजियन के लिए आवश्यक दस्तावेज निम्न है इस व्यापार के लिए आपको सर्व प्रथम पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से नो अबजेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा इस व्यापार को शुरू करने के लिए आपको अपना व्यापार MSME के तहट रजिस्टर करवाना होगा इसके अलावा आपको अपने स्थानिय नगर निगम से भी लाइसेंस प्राप्ट करना होगा आपको अपने व्यापार के लिए GST नंबर भी लेना होगा और अपनी कम्पनी के नाम से एक बैंक अकाउंट भी खुलवाना होगा इन सब के अलावा अगर आप अपने व्यापार के लिए Quality Certificate भी लेना चाहते हैं तो आपको BIS Certificate is 5891974 नेफ खलीन भी लेना होगा दो, आवश्यक कच्चा माल इस व्यापार की शुरुआत में आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण कच्चा माल नेफखलीन पाउडर होगा जिसकी कीमत 150 रुपे किलो है इसके अलावा आपको इसके लिए तेल, कपूर, मॉम और सौफ्ट स्टोन आदी की जरूरत होगी इन कच्चे माल के अलावा आपको यह बॉल बनाने की मशीन और पैकिंग के सामान की भी जरूरत पड़ेगी 3. व्यापार के लिए जगह क्योंकि नेफ्थलीन बॉल बनाने की मशीन ज्यादा बड़ी नहीं आती, इसलिए आप इस व्यापार को कम जगह से भी शुरू कर सकते है आपको इसके लिए लगभग 50 वर्ग मीटर की जगह पर्याप्त होगी परन्तु इसे बनाने में विभिन केमिकल का प्रयोग होने के कारण आप इसे रहवासी इलाके में शुरू न करके शहर से थोड़ी दूरी पर शुरू कर सकते है 4. नेफ्थलीन बॉल बनाने में प्रयोग मशीन और उसकी कीमत नेफखलीन की बॉल बिना किसी मशीन की सहायता से बनाना भी संभव है परन्तु आजकल बहतर और जल्दी उत्पादन के लिए इसे बनाने के लिए मशीनों का प्रयोग भी किया जाता है मशीन की सहायता से एक दिन में ज्यादा संख्या में उत्पादन संभव हो पाता है इसकी मशीन पूर्ण रूप से स्वचालित होती है और साथ ही जो व्यक्ती इसे ओपरेट करता है उसे भी अलग से किसी प्रशिक्षन की जरूरत नहीं होती मशीन के संचालन के लिए मशीन विक्रिता द्वारा ही मशीन आपको बेचते समय इसे चलाने का तरीका बता दिया जाता है जो इसके संचालन के लिए काफी होता है 5. नेफ्ठलीन बॉल बनाने वाली मशीन की कीमत अगर आप नेफखलीन बॉलर्स बनाने का व्यवसाई शुरू कर रहे है और आप इसके लिए मशीन खरीदना चाहते है तो आपको ये मशीन पचास हजार रुपे से शुरू होकर एक दशमलव पांच लाग तक में मिल जाएगी जो आपकी उम्मीद के हिसाब से प्रदर्शन करेगी परन्तु यदि आपके व्यवसाई का स्तर बहुत बड़ा है और आप कम समय में ज्यादा उत्पादन चाहते है और आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने की क्षमता रखते है तो आपके लिए बजार में कई तरह की मशीनरी उपलब्ध है जिसकी कीमत उसके प्रद मशीनों की सही कीमत इनके विक्रेता का पता और फोन नंबर और अन्य संपूर्ण जानकारी आसानी से प्राप्त कर पाएंगे जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया है कि नेफ्थलीन की बॉलल्स को आप मशीन और बिना मशीन के दोनों ही तरीकों से बना सकते है इसलिए हम आपको यहाँ इसे बनाने के लिए दोनों ही प्रक्रियाओं के बारे में बताएंगे यह पूर्ण रूप से आप पर निर्भर करेगा कि आप किस प्रक्रिया को इस बॉललस के निर्मान के लिए चुनते है आठ मशीन की सहायता से नेफ्थलीन बॉललस का निर्मान इसके लिए सर्व प्रथम आपको निर्मान के लिए प्रयुक्त नेफ्थलीन के पाउडर को मशीन में दिये गए पात्र में डालना होगा। अब इस मशीन के तापमान को 88 डिग्री सेल्सियस पर मेंटेन किया जाता है। अब जब नेफ्थलीन का पाउडर पूर्ण रूप से पिघल जाता है तो आपको इसमे कपूर्प मुमादी सामगरी डाल कर इस मिश्रंग को अच्छी तरह से मिश्रित करना होता है। अब जब यह मिश्रन तयार हो जाता है तो आपको इस तरल पदार्ट को अलिमिनियम के बने बॉलर्स के आकार वाले पात्र में डालना होता है। अब जब यह तरल पूर्ण रूप से थंडा हो जाता है तो आप इसमें से तयार बॉलर्स को बाहर निकाल सकते हैं। और अब आपको इन बॉलर्स को बजार में सप्लाई करने के लिए सही पैकिंग करने की आवश्यक्ता होगी. बिना मशीन के नेफ्थलीन बॉलर्स बनाने की प्रक्रिया बिना मशीन के नेफ्थलीन बॉलर्स बनाने के लिए आपको सर्व प्रथम एक मोटी ताली का बर्तन लेना होगा और फिर इस बर्तन में आप तेल डाल कर इसे आंच पर गर्म करने रख दे अब जब इसमें मौजूद तेल गर्म हो जाएक तो आपको इसमें पेराफिन मोम डालना होगा और इसे लगातार हिलाते रहना होगा अब जब यह मोम पिघल जाएक तो आपको इसमें सॉफ्ट स्टोन और कपूर को पीस कर डालना होता है अब आपको इसे लगातार हिलाते रहना होता है और इस तरह से यह पूर्ण रूप से तयार होता है अगर आप नेफखलीन की बॉलल्स विभिन रंगों की बनाना चाहते है तो आप इसमें विभिन रंगों का इस्तेमाल भी कर सकते है अब इस मिश्रंग को आज से उतारने के 15 मिनिट के बाद अल्यूमिनियम के सांचे में डालना होता है और 24 घंटे बाद आप इन में से यह बॉलल्स प्राप्ट कर सकते है 9. लागत और लाब क्योंकि हम यहां बहुत छोटे स्तर पर व्यापार की बात कर रहे है इसलिए हम आपको यहां इस उद्योग को शुरू करने के लिए नियूनतम रुपयों का आइडिया दे रहे है अगर आप अपना उद्योग बड़े स्तर पर चालू करते हैं तो स्वाभाविक है कि आपकी लागत और मुनाफा दोनों ही बढ़ जाएंगे अगर आप अपने व्यापार के लिए 1.5 लाग की मशीनरी बजार से लेते हैं तो इसके अलावा कच्चे माल, जगह का खर्च, बिजली का खर्च, मैन पावर का खर्च और पैकिंग संबंधित अन्य खर्चों को मिला कर आप लगभग 3 लाग में यह व्यापार शुरू कर स चोटी स्तर पर इस उद्योग के लिए आपको ज्यादा वकस की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि आपकी मशीन स्वचालित होती है इसलिए आपको केवल एक मशीन ऑपरेटर और एक व्यक्ति की आवश्यकता पैकिंग के लिए होती है, इसके अलावा अपने व्यापार का स पुविजन आप स्वयम कर सकते हैं. इस व्यापार में मशीन चलाने के लिए व्यक्ति को किसी दूसरी जगह ट्रेइनिंग लेने की आवश्यकता नहीं होती है. इसके लिए आवश्यक ट्रेइनिंग मशीन विकरेता कंपनी द्वारा विकरे के समय ही प्रदान कर दी जाती है. 11. नेफ्थलीन बॉलर्स निर्मान कारोबार की संभावना नेफ्थलीन बॉल एक जीवानों प्रतिरोधी है, इसका उप्योग शहरी क्षेत्रों में सफाई के लिए व्यापक रूप से किया जाता है आजकल सफाई के लिए लोगों की बढ़ रही जागरूपता के कारण भी इसका उप्योग अधिक होने लगा है यह नेफ्थलीन की गेंदे कुछ समय बाद अपने आप हवा में वाश पीकृत हो जाती है, इसलिए इसकी डिमांड मार्केट में सदा बनी रहने वाली है इसके अलावा इसका उप्योग अस्पतालों, बड़ी बड़ी कपडों की दुकानों आदी में भी होता है इस तरह से इस उद्ध्योग के लिए बजार में बहुत संभाव नाएं हैं, जिससे आप लाब कमा सकते है बारह, इस व्यापार में विग्यापन के लिए मारकेटिंग के लिए कम पैसों में संभव कुछ आसान टिप्स एक, जब आप नेफ्धलीन की बॉलर्स की पैकिंग करते हैं, तो आप इसमें अपने उद्ध्योग के नाम के पर्चे छपवा कर डाल सकते हैं, जिससे लोगों को आपके उद्ध्योग के बारे में पता चलेगा आप डाइरेक्ट बड़े बड़े अस्पतालों और कपड़े की दुकानों में संपर्ख कर सकते हैं, यहाँ पर आपकी बिक्री ज्यादा संख्या में एक साथ होना संभव है दो, आजकल केंदर सरकार द्वारा गावों में भी पक्के शोचाले बनाने का काम किया जा रहा है, आप चाहे तो अपने आसपास के गावों में जाकर भी अपने प्रोड़क्ट के प्रती जागरूपता फैला सकते हैं, जिससे आपको यहाँ एक नया मार्केट मिलेगा अपने प्रोड़क्ट को मार्केट में उपलब धन्य कमपनियों से कम भाव में बेचना भी आपके लिए मार्केटिंग का कार्गर तरीका बन सकता है तीन, नेफ्थलीन बॉल मेकिंग बिजनस बहुत कम लागत में शुरू किया जाने वाला बहुत अच्छा बिजनस है हन्य आर्टिकल्स के लिए आप हमारी साइट बूक मार्क भी कर सकते हैं हन्यवार प्लीज सब्सक्राइब और हिट बेल आइकॉन